फिल्म गंगुबाई काठ्यावाडी से आलिया भट का धोलीडा सॉंग रिलीस हुआ इस सॉंग में नया तो कुछ इतना नहीं है क्योंकि सॉंग में आलिया भट के जो मूव्ज है वैसे मूव्ज हम दिपिका को करते हुए देख चुके हैं फिल्म रामलीला में इसके अरावा एश्वलिया राए के धोली तारो वाले सॉंग की भी जलब इस गाने में दिखती है एकाथ स्टेप तो इस गाने में आलिया भट रनवीर सिंग वाला भी करते नजर आई आलिया भट के इस पूरे डान्स और इस पूरे गाने पर इंपक्त तो संजे लीला भनसाली का ही था नो डाउट वही मास्टर है इस गाने के लिए लेकिन एक चीज जो आलिया भट ने इस गाने में कर दिखाई है यह है सॉंग का सेकिंड लास पार्ट, तकरीबन एक मिनिट का ये विडियो है इस गाने के अंदर जहां पर आलिया भट लगातार डांस करती है, काफी एनरजी से डांस करती है, ग्रुप वाले सब छट जाते हैं, अकेली आलिया तब डांस करती है और एक मिनिट तक बिना किस किसी टेक बिना किसी कच के अलिया भट ने यह ढांस बिलबित मा अलिया भट बैन उक्रपाय देन कैना के अलिया भट ने आपके पर्फॉर्मर gender पाखी इमेज उनके साथ चिपकी है, वो इमेज आज तक लोगों के दिल और दिमाग में जगा कर गई है और यही कुछ होने वाला है आलिया भट के इस धोली डोग गाने में जिसके सेकेंड हाफ में तकरीबन एक मिनिट तक आलिया भट ने बिना किसी कट, बिना किसी रीटेक के जांस किया है है तो यह घरबा ही लेकिन आलिया भट ने इसमें अपनी एनरजी डाल दी है आपको बता दे कि फिल्म गंगुबाई काठ्यावाडी में गंगुबाई का किरदार निभाते नजर आएगी आलिया भट जो की एक फीमेल माफिया डॉन और एक प्रोस्टिट्यूट थी और पॉलिटिक्स में भी काफी दखल अंदाजी करती थी और कमाठीपुरा में जो प्रोस्टिट्यूट्स रहती थी उनकी जिंदगी में काफी बदलाव गंगुबाई काठ्यावाडी के कारण आए थे वो प्रोस्टिट्यूट्स के हग के लिए लड़ा करती थी यह फिल्म 25 फरवरी को थेटर्स में रिलीस होगी आलिया भठ के अलावा फिल्म में अजय देवगन और विजयराज दमदार रोल्स करते नजर आएंगे